Hello and welcome back to my channel Genius Mind. और आज की इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे practice set one point two geometry का class tenth का, जो कि वीडियोस आने वाले हैं। चलिए, इससे पहले अगर आप देखें तो मैंने बेसिक प्रोपोर्शनलिटी का थियरम अपलोड कर दिया। वो थियरम बहुत इंपॉर्टेंट था इसलिए उसका पूरा वीडियो बनाया है। बट उसके बाद दो प्रॉपर्टीज़ और है, एक एंगल बाइसेक्टर प्रॉपर्टी आता है, एक आपका three three parallel lines and transversal आता है। उसका आपको ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है, तो अभी हम लोग इन शॉर्ट में उसको कवर करेंगे, तीनों का देखेंगे कि तीनों में क्या चेंजेस है और फिर हम practice set one point two के ऊपर स्टार्टअप करेंगे। देखिए, बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थियरम अगर बी पी टी की बात करूँ तो इसमें मैंने आपको सेक्शन बताया कि हमेशा ये क्या होता है, एरिया ऑफ ट्रायंगल जो रहेगा, दो ट्रायंगल समझो मैंने कंसीडर किया, area of triangle A B C and area of triangle A D C. अगर मैं ये दो ट्रायंगल को कंसीडर करता हूँ तो हमेशा ये क्या रहेगा, उनके साइड्स का रहेगा। समझो ये मेरा क्या था, ट्रायंगल था ए बी सी, यहाँ पर पॉइंट था डी और यहाँ पर पॉइंट था ई। तो ए यहाँ पर अगर मैं रेशियोज निकालता हूँ तो ये क्या हो जाएगा, एरिया ऑफ ट्रायंगल। आप लोग ने बी पी टी किया रहेगा, हाँ। तो इसमें आप जब बी पी टी लगाओगे, जब ये दो पैरेलल लाइंस रहेंगे तो बी पी टी क्या बोलता है, by basic proportionality theorem A D upon D B is equal to A E upon E C. ये आपका बाय बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थियरम हो गया। सिंपल एंड सादा सा स्टेटमेंट है, आपको रीजन लिखना है बाय बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थियरम। चलिए, इसके बाद एंगल बाइसेक्टर भी आपको कुछ ऐसा ही रहता है, एंगल बाइसेक्टर भी आपका कुछ ऐसा ही है। अगर मैं एंगल बाइसेक्टर की बात करता हूं तो ये भी आपको सिमिलर सिमिलर वे में ही दिखाई देगा, बट इसमें एक प्रॉब्लम है। यहाँ पर आपने जो ट्रायंगल बनाया, अब ये जो आपका था ये आपका क्या था, पैरेलल लाइन था, इसमें आपका रहेगा एंगल बाइसेक्टर, जो कि एंगल को क्या करेगा, बाइसेक्ट करेगा। अगर वैल्यू वो एंगल को बाइसेक्ट कर रहा है, इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, ये समझो ट्रायंगल ए, ये बी, ये सी हो गया, और इसको मैंने पॉइंट ले लिया डी। अब आपको चेकआउट करना है, आपको चेकआउट करना है यहाँ पर टोटल कितने साइड हैं, चार साइड। पहले तीन थे, लेकिन जैसे मैंने एक एंगल बाइसेक्टर बनाया तो चार हो गए। देखिए चार कैसे, one two, this is three and this is four. हमेशा आपको ध्यान रखना है। तो सबसे पहले आपको क्या लिखना है, जो आपका जो आपका दो साइड बचा हुआ है। अभी इसमें देखिए, ये मेरा एंगल बाइसेक्टर था तो ये एक साइड को उसने कट किया, उसके अलावा मेरे पास दो साइड बचा, कौन सा कौन सा, ए बी और बी सी बचा हुआ है। तो मैं पहले क्या करूंगा, A B upon B C का रेशियो लूंगा। अच्छा, उसके बाद ये जो एंगल बाइसेक्टर है उसने साइड को कट किया, कट किया तो किधर कट किया, डी पे। तो अब मेरा क्या बचता है, ए डी और डी सी। तो next ratio will be A D by D C. I hope आपको समझ में आए। और इसका हम रीजन लिखते हैं by angle bisector property, by angle bisector property. चलिए एक और अगर मैं इसी में आपको ट्रायंगल बनाकर बताऊं तो ये समझो मेरा एक ट्रायंगल था, यहां से मैंने एक बेस बना दिया, ये मेरा ए बी सी और ये मेरा पॉइंट डी हो गया। नहीं, मैं नेम ऐसे रखता हूँ, चेंज करते नेमिंग, ये बी हो गया, ये सी हो गया, ये ए हो गया, ये डी हो गया। चलिए अब बताइए रेशियोज आपके कैसे जाएंगे। आपको सबसे पहले चेकआउट करना कि कहाँ से एंगल बाइसेक्टर बन रहा है। एंगल बाइसेक्टर आपका सी से बन रहा है और ये पॉइंट को कट कर रहा है, तो इसके अलावा ये साइड को छोड़ दो, इसके अलावा कौन सा दो साइड बच रहा है, बी सी और ए सी। तो फर्स्ट रेशियो मेरा क्या हो जाएगा, बी सी अपॉन ए सी, और सेकंड रेशियो क्या होगा, अभी सेकंड रेशियो में ये वाला वैल्यू और ये वाला वैल्यू आएगा, तो वो क्या हो जाएगा, B D upon A D. और सिंपली आपको रीजन क्या लिखना है, बाय angle bisector theorem या फिर बाय angle bisector प्रॉपर्टी। इसके बाद एक थर्ड जो हमारा प्रॉपर्टी आता है, थ्री पैरेलल लाइन। ये जो प्रॉपर्टी है ये सिमिलर आपका बी पी टी के जैसा है, three parallel lines and their transversal. बस इसमें आपको ध्यान देना है, आपको रीजन ऐसे लिखना है, three by the property of three parallel lines and transversal. अब पैरेलल लाइंस बोला तो तीन, एक, दो और तीन पैरेलल लाइंस, और ट्रांसवर्सल बोलेंगे तो इसमें दो ट्रांसवर्सल आएगा, याद रखना कितना ट्रांसवर्सल आएगा, दो ट्रांसवर्सल। अब जैसे आप इसको चेकआउट करोगे तो दो, दो ट्रांसवर्सल आ गया, तो सपोज इसको नाम दिया ए, इसको नाम दिया बी, इसको नाम दिया सी, इसको नाम दिया डी, यहाँ पर ई, ये आपका हो गया एफ। अब जब मैं इसका रेशियो निकालूंगा तो इसके जैसा मेरा रेशियो आएगा। देखिए ए सी का रेशियो अपॉन सी ई रहेगा, तो ए सी बाय सी ई एक रेशियो हो जाएगा, दूसरा रेशियो आप खुद ही बता दोगे, B D upon D F. I hope आपको इतना क्लियर हुआ। ये कभी कभार ये रेशियो चेंज करके एक और टाइप का रेशियो जाता है, ए सी बाय ए ई जाता है, ए सी बाय ए ई जाता है, किसी किसी समय पूछते हैं। और यहाँ पर B D by B F B F जाता है, B D by B F जाता है। तो हमेशा आपको याद रखना कि आप ऐसे छोटे रेशियो को भी ले सकते हो या फिर एक छोटा एक बड़ा रेशियो भी आपका साथ में जा सकता है। I hope आपको ये तीनों पार्ट क्लियर हुआ। ये पूरा आपका जो बोलते हैं ना similarity का कोर है, ये हर एक सम में मिलेगा, झंझट ही नहीं, हर एक सम में आपको मिलेगा। Practice set one point two, one point two में आपको इससे रिलेटेड आपको बहुत सारे सम एग्जाम में या तो आपको इस पे एक सम मिलेगा, या तो इस पे एक सम मिलेगा, या तो इस पे, तीनों में से किसी भी दो टॉपिक पे आपको एग्जाम में सम मिलने वाला है। तो please take a note of this. तीनों प्रॉपर्टी समझने के बाद अब हम लोग practice set one point two question number one के साथ स्टार्ट कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर वन देखते ही आपको यहाँ पर दिख जाएगा कि ये आपका एंगल बाइसेक्टर के सम से, क्योंकि यहाँ पर एक आपको ट्रायंगल दिया और बीच में आपको वहाँ पर क्या पास आउट किया है, एक एंगल को, मतलब एंगल बाइसेक्टर दिया हुआ है। तो अगर क्वेश्चन नंबर वन को हम लोग चेकआउट करते हैं, क्वेश्चन नंबर वन में देखो क्या दिया है। हमेशा ये ऐसे सम्स में आपको क्या करना है, रेशियो निकालना है। अगर रेशियो इक्वल है, अगर रेशियो इक्वल आ रहे हैं इसका मतलब वो एंगल बाइसेक्टर है, अगर रेशियो इक्वल नहीं आ रहे इसका मतलब वो एंगल बाइसेक्टर नहीं है। अभी रेशियो किसका, तो बाय angle bisector प्रॉपर्टीज हम लोग कौन सा रेशियो निकालते थे। देखो ये आपका साइड, ये कौन से साइड पे कट कर रहा है, ये साइड पे, तो ये साइड को छोड़ दो। इसके अलावा जब मैं इसका सोल्यूशन स्टार्ट करूंगा तो सबसे फर्स्ट रेशियो मैं किसका निकालूंगा, P Q upon P R, क्योंकि ये आपका बचा हुआ साइड है, तो क्या लिखूंगा, P Q upon P R is equal to.
P Q का वैल्यू कितना है सेवन और पी आर का वैल्यू कितना है थ्री। ये स्टेटमेंट नंबर वन हो गया। सिमिलरली अब मैं इसका इसका वैल्यू निकालूंगा। जब मैं इसका वैल्यू निकालूंगा तो यहाँ पर मैंने पहले पी क्यू लिया है, तो यहाँ पर भी पहले मेरे को क्या लेना है, क्यू एम लेना है, उसी के साइड वाला वैल्यू लेना है। तो सेकंड वैल्यू मेरा क्या हो जाएगा क्यू एम, और उसके बाद वाला वैल्यू मेरा क्या रहेगा आर एम या फिर एम आर। चलिए, तो यहाँ पर क्यू एम का वैल्यू कितना है थ्री पॉइंट फाइव और इसका वैल्यू कितना है वन पॉइंट फाइव। अगर दोनों को मैं फाइव से कट आउट करता हूँ तो मेरे को रेशियो मिलता है seven upon three, which is statement number two. तो आपका ये स्टेटमेंट नंबर टू दोनों का वैल्यू देखो इक्वल आ रहा है, तो आप क्या लिखोगे, from one and two P Q upon P R is equal to Q M upon M R, ये हो गया। फिर आप क्या लिखोगे, देयरफॉर इन ट्रायंगल, कौन सा triangle, in triangle P Q R, P Q upon P R is equal to Q M upon M R, ये आपको स्टेटमेंट दिया हुआ है। देयरफॉर देयरफॉर क्या हो जाएगा, segment P M is the angle bisector of triangle P Q R. Therefore segment P M is the angle bisector of triangle P Q R. I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया। आगे के क्वेश्चंस के लिए भी आपको ट्राई करना पड़ेगा खुद से, बट फिर भी मैं आपको सॉल्व करके दे रहा हूँ। देखिए, जब आप एक क्वेश्चन सीख लेते हो तो मेक श्योर कि आप बाकी सारे क्वेश्चन को ट्राई कर रहे हो कि हाँ भाई मुझे अटेम्प्ट करना है, मैं ट्राई करता हूँ, मुझे आता है कि नहीं खुद से, क्योंकि एग्जाम में भाई हम नहीं रहने वाले, आपको खुद ही करना है। चलिए, इसमें जब जब आप चेकआउट करोगे तो सबसे पहले आपको रेशियो कौन सा निकालना है, P Q upon P R का रेशियो निकालना है। तो मैं यहाँ पर क्या लिख दूंगा, सोल्यूशन रेशियो क्या हो जाएगा, P Q by P R. P Q by P R का रेशियो निकालूंगा तो पी क्यू का वैल्यू टेन, इसका वैल्यू सेवन, इसको डालेंगे इक्वेशन नंबर वन। फिर इसके बाद सेकंड स्टेटमेंट आपका क्या आएगा, ये वाला वैल्यू। तो मैंने क्या बोला था, जब आप पी क्यू लेते हो तो यहाँ पर आपको एम क्यू कंसिडर करना है, तो नेक्स्ट वैल्यू क्या होगा, M Q upon M R या फिर आर एम। एम क्यू का वैल्यू कितना है एट और इसका वैल्यू कितना है सिक्स। अगर इसे मैं कट भी करता हूँ तो टू फोर ज़ा होता है, टू थ्री ज़ा होता है, which is my statement number two. अब मैं क्या लिखूंगा, from one and two P Q upon P R is not equal to M Q upon M R. ये दोनों वैल्यूज इक्वल नहीं है। अच्छा, अगर दोनों वैल्यूज इक्वल नहीं है तो अब मेरा ट्रायंगल में क्या आएगा, देखो in triangle in triangle P Q R, P Q upon P R is not equal to M Q upon M R, नहीं इक्वल है। देयरफॉर सेगमेंट, सेगमेंट कौन सा, P M is not the angle bisector, therefore segment P M is not the angle bisector of triangle, कौन से ट्रायंगल का, of triangle P Q R का। तो सेगमेंट पी एम जो है वो एंगल पी क्यू आर का एंगल बाइसेक्टर इस केस में नहीं है। क्यों? क्योंकि इनके रेशियोज इक्वल नहीं है। चलिए ये लास्ट सम, लास्ट सम हम देखते हैं। लास्ट सम के लिए क्या करने वाले हैं, ये तो अभी आप इसमें एक्सपर्ट हो जाओगे। चेकआउट करो ये कौन सी साइड पे, ये साइड पे, तो इस साइड को बाद में देखते हैं। पहले क्या करेंगे, पी क्यू का रेशियो निकालेंगे और पी आर का रेशियो निकालेंगे। जब पी क्यू का रेशियो निकालोगे तो नाइन बाई टेन हो रहा है, स्टेटमेंट नंबर वन। उसके बाद जब आप ये वाला वैल्यू निकालते हो, ये वाला वैल्यू जब आप रेशियो निकालते हो तो फिर इसमें आपको पहले क्या करना है, पी क्यू लिया था, पी क्यू इधर है तो पहले मैं क्या लूंगा, क्यू आर लूंगा, सॉरी क्यू एम लूंगा। तो यहाँ पर मेरा क्यू एम आ गया। उसके बाद मेरा ये मेरा यहाँ पर देखो एम है, ये क्यू एम आ गया और नेक्स्ट वैल्यू मेरा क्या होगा, एम आर, एम आर का वैल्यू होगा। तो क्यू एम का वैल्यू मेरे को कितना दिया, थ्री पॉइंट सिक्स, और ये वैल्यू मुझे कितना दिया है, फोर। अब आप देख के बोलोगे सर ये तो आएगा ही नहीं, बट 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 आएगा आएगा। कैसे आएगा, देखो ये पॉइंट है, ये पॉइंट नहीं है, तो आपको क्या करना है, डेसिमल्स को हटाना है। डेसिमल को हटाने के लिए मेरे को ऊपर क्या करना पड़ेगा, multiply by ten, three point six multiply by ten, तो नीचे भी क्या होगा, फोर मल्टीप्लाई बाय टेन, तो ऊपर का वैल्यू कितना होगा थर्टी सिक्स और नीचे का वैल्यू कितना हो जाएगा फोर्टी। मल्टीप्लाई बाय टेन क्यों किया, क्योंकि यहाँ पर एक ही नंबर के बाद डेसिमल है, तो जब एक नंबर के बाद डेसिमल रहता है you have to multiply by ten, अगर दो है तो मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, तीन है तो मल्टीप्लाई बाय थाउजेंड। यहाँ पर एक था इसीलिए। और जो काम आप न्यूमरेटर में करते हो सेम काम आपको डिनोमिनेटर में भी करना है। डिनोमिनेटर में भी सेम काम होगा, क्योंकि मैथ्स का रूल क्या बोलता है कि सबको इक्वल रखना है हमें। चलिए अभी से आप कट करो तो देखो कितना हो जाएगा, आएगा क्या बरोबर भाई ओम फोर आ रहा है क्या, देखो कितना इक्वल हो जाएगा नाइन बाय टेन। क्यों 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 कैसे आ गया नाइन बाय टेन, डायरेक्ट आ गया, फोर से कट किया, फोर से, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, फोर टेन जा फोर्टी। तो अभी ये किसका वैल्यू हो गया आपका, Q M upon M R का value, Q M upon M R का वैल्यू इक्वल आ गया। इसको हम क्या डालेंगे, स्टेटमेंट नंबर टू। देयरफॉर मैं क्या लिखूंगा, P Q upon P R is equal to Q M upon M R. ये आपको स्टेटमेंट मिल गया। इसके बाद का स्टेटमेंट आपको खुद से लिखना है, ये आपका रहेगा होमवर्क। लास्ट वाला स्टेटमेंट आपको खुद से लिखना है इन ट्रायंगल का करके। Therefore segment P M is the angle bisector of the triangle P Q R. I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया। क्वेश्चन समझ में आया तो please take a note of this. इसके आगे की वीडियोस आपको बहुत ही जल्द इस चैनल पर अपलोडेड मिलेंगी। चैनल uh, अगर आपको यहाँ का टीचिंग मेथड पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में इसके आगे के क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए have a good day and take care.